आज के समय में लोग नौकरी की तलाश में कई बार ठगे जाते हैं। कोई कहीं पैसे से ठगा जाता है तो कोई कहीं बेमतलब के काम से। पर क्या हो अगर कोई आपसे कहे कि आपको विदेश में नौकरी करने का मौका मिल रहा है और विदेश जाते ही आपके हाथों में हथियार थमाकर युद्ध के लिए भेज दिया जाए। देखिए रिपोर्ट।
नौकरी के लालच में लोग कुछ भी मान जाते हैं और कुछ भी गलती कर भी बैठते हैं। वहीं अगर विदेश में नौकरी करने की बात हो तो लोग हंसी खुशी राजी भी हो जाते हैं। इसी का फायदा उठाकर एक गिरोह लोगों को विदेश भेजकर युद्ध में झोंक दिया करता था, जिसे लेकर सीबीआई ने अब बड़ा खुलासा किया है। रूस यूक्रेन वॉर में भारतीयों को भेजने के मामले में केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सीबीआई ने बड़ा खुलासा किया है। सीबीआई की जांच के मुताबिक इसके पीछे मानव तस्करी का बड़ा गिरोह काम कर रहा है। इस मामले की जांच अब एक रशियन महिला तक पहुंच गई है। ये रशियन महिला भारत के लोगों को वीजा दिलाकर वॉर जोन में धकेलने का काम करती थी। आकर्षक नौकरी दिलाने के काम पर रूस यूक्रेन वॉर में भेजने के मामले में सीबीआई ने रशियन महिला को आरोपी बनाया है। ये रशियन महिला तक पहुंचने के लिए सीबीआई रूसी एम्बेसी से वीजा दिलाने वाली महिला से चेन्नई में पूछताछ कर रही है। आपको बता दें कि गुरुवार को केंद्रीय जांच ब्यूरो ने एक बड़े मानव तस्करी नेटवर्क का भांडाफोड़ किया था, जिसके तहत सीबीआई ने 7 शहरों में 13 ठिकानों पर छापेमारी की। अब तक 35 ऐसे लोगों को चिन्हित किया गया है जिन्हें आकर्षक नौकरी दिलाने के नाम पर इस वॉर जोन में झोंक दिया गया था। विदेश में आकर्षक नौकरी दिलाने का वादा कर भोले भाले युवाओं को निशाना बनाते थे। इस तरह के तस्कर एक संगठित नेटवर्क के रूप में काम कर रहे थे और वहीं यूट्यूब आदि जैसे Social Media चैनल और अपने स्थानीय संपर्क एजेंट्स के माध्यम से भारतीय नागरिकों को रूस में ज्यादा वेतन वाली नौकरियों के लिए लाभ दिलाते थे। इसके बाद तस्करी करके लाए गए भारतीय नागरिकों को लड़ाकों की भूमिकाओं में प्रशिक्षित किया गया और उनकी इच्छा के खिलाफ भी रूस में अग्रिम ठिकानों पर तैनात किया गया, जिससे उनका जीवन गंभीर खतरे में पड़ गया। और ये भी पता चला है कि युद्ध क्षेत्र में कुछ पीड़ित गंभीर रूप से घायल भी हुए थे। Bureau report, KBC news.
एक अच्छा रेस्टोरेंट कैसा होना चाहिए? जहां खाना स्वादिष्ट हो, प्राइस कम हो और बेहतर साफ सफाई भी हो। क्यों है ना? अगर आपको चाहिए ऐसा ही रेस्टोरेंट तो नमस्ते कटिहार आपका स्वागत करता है। चाहे तंदूरी खाने का सवाल हो या मॉकटेल का, हर चीज में है मास्टरी हासिल। ऐसा रेस्टोरेंट ना कहीं देखा और ना ही कहीं सुना। नमस्ते कटिहार, सबका चहीता, बैंक्वेट हॉल और पार्किंग की सुविधा के साथ।